आओ आओ, स्वागत है आपका सोशल मीडिया की दुनिया में। ये दुनिया पित्तल की नहीं लेकिन रेड डायमंड की है और इसको रेड डायमंड बनाने का काम करता है इस दुनिया का कंटेंट, ट्रेंड और एल्गोरिदम। लेकिन उस रेड डायमंड की शुरुआत तो आइडिया से ही होती है। क्या चुने, कैसे चुने, कब चुने, क्यों चुने, अब चुने, जब चुने, देखो जरा ठहरो। पहले ट्रेंड को समझा, उनको स्टडी करने के बाद एक प्रॉफिटेबिलिटी नीश चुनी जो बने आज की नई जेन जी के लिए YouTube channel ideas.
The person you are trying to call is currently busy.
तो अगर आपने Part 2 और Part 1 नहीं देखा है तो वो बहुत गर्म है अभी और आइसक्रीम खा रहे हैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। खैर हम बढ़ते हैं अपने TOP 3 की तरफ। क्या आपको पता है पूरे youtube और सोशल मीडिया चैनल्स पे 40% शेयर किस नीश का है?
Time's up.
Parodies. जी हाँ, पैरोडीज 40% शेयर निभाता है पूरे सोशल मीडिया के ऊपर, जहां रोस्टिंग और मीम्स इस नीश की कैटेगरीज हैं। तो ये सोचो कितनी वाइड नीश है। लेकिन पैरोडीज का Example क्या है? जैसे यशराज मुक्ते एक म्यूजिकल पैरोडी कैटेगरी का एक चैनल है जहां उन्होंने म्यूजिक को पैरोडिक स्टाइल में ढाला है। या शुभ स्केलेटन, बताने की जरूरत नहीं है। आप जितने भी मीम्स या गाने के साथ खिलवाड़ देखते हैं वो पैरोडीज का हिस्सा है। और एक बड़ा Example टीवीएफ के पुराने वीडियोस। पैरोडीज मतलब रिटर्न वर्क, म्यूजिकल वर्क या किसी वीडियो में कोई एक्ट किसी ऑथर द्वारा या उस वीडियो में जो काम कर रहा है उसके द्वारा किया गया हो, उसको हम अपने ढंग से एज एन हिलेरियस इफेक्ट देकर उसके ऊपर कंटेंट बनाते हैं। आसान भाषा में एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी करेगा। और पैरोडीज का एक और बड़ा फायदा है, इससे ना केवल हम वीडियोस बल्कि ग्राफिक्स, टेक्स्ट, इवन ऑडियो सभी मीडिया फॉर्म्स में कर सकते हैं। और क्या आपको पता है रेडियो मिर्चीज जो होती हैं वो पैरोडीज को फोकस करके बनाई जाती है और उस पैरोडी को ऑडियो के फॉर्म में सुनाई जाती है। लेकिन हम बात करेंगे YouTube चैनल्स क्या खोले जाएं। वैसे एक सीक्रेट बताऊं तो उसके ऊपर एक पॉडकास्ट भी खोल सकते हो, क्योंकि मैंने पहले ही कहा ये जेन जी के लिए है, तो समझ जाओ ट्रैफिक के लिए है। अगर आपको लगता हो कि पैरोडीज जो है वो कॉपीराइट स्ट्राइक से बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल रहती है, तो मैं आपको बता दूं section 107 fair use of copyright act 1976 के द्वारा आप इसे यूज कर सकते हैं एज एन फेयर यूज। तो आइडिया क्या है? आइडिया बहुत ज्यादा अलग हो सकता है, थोड़ा अजीब भी लग सकता है, लेकिन अगर ये लग रहा है तो एकदम सही जा रहे हो। पैरोडीज का मतलब यही होता है। ओपिनियन पैरोडी, ये आइडिया बहुत मजेदार है, लेकिन उसके लिए आपको जिगरा चाहिए। आप पैरोडीज से एजुकेट भी कर सकते हैं लोगों को। Example के लिए एवी टीवी को आप देख सकते हैं, और मुझे एक आध और Example मिले इंस्टाग्राम स्क्रॉल करते हुए, वो भी आपके सामने दिखा देता हूँ।
पिछले रविवार को मैकडॉनल्ड्स पे निबंध लिखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। मैकडॉनल्ड्स अमेरिका का अग्रवाल स्वीट्स है।
मैकडोनल्ड्स को भारत में उन्नीस सौ छियानवे में लाया गया। गौर करने लायक चीज है कि उसी साल कनाडा कुमार की फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी फिल्म से नकली अंडरटेकर को भी भारत में लाया गया। कूलनेस का सिंबल बना, जहां लोग रैंगलर की जीन्स पहन के अंग्रेजी में ऑर्डर करके खुद को अमेरिकन समझने लगे। इसका अंदाजा आप इस ग्राहक को देखकर भी लगा सकते हैं, जो कि 13 अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे में मैकडोनल्ड्स के लॉन्च के दिन इंटरव्यू दे रहा है।
They vegetarian, they need to improve their quality on vegetarian food. They had to really give what McDonald's stands for, which is quality and taste.
Pitampura का ये छोरा इनॉग्रेशन के दिन फ्री का बर्गर खा के मॉर्गन फ्रीमैन बन गया।
Quality and taste.
इसका एक्सेंट बांगड़ सीमेंट के अमेरिकन से भी ज्यादा अमेरिकन।
सस्ता नहीं, सबसे अच्छा।
मैकडोनल्ड्स की ये भी खासियत है कि इस जगह अगर आप एक गिलास पानी भी मांगो तो वो बोलेंगे कि सर इसमें बर्गर और फ्राइज ऐड कर दें तो मील बन जाएगी। मैकडोनल्ड्स वाले मील बनाने के लिए उतने ही भूखे जितने की एमएलएम मार्केटिंग वाले टीम बनाने के लिए।
ये पैराडिस्टिक स्टाइल्स जो हैं वो आपको एक चीज गारंटी करके जाते हैं, व्यूज। <laughs> आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे जाके आनंद उठा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे। खैर बढ़ते हैं अपने दूसरे आइडिया की तरफ, और जिसकी शायद कंटेंट के लिए आपको कभी कमी होगी ही नहीं इंडिया में खासकर। आपको हर गली गली मोहल्ले मोहल्ले में कंटेंट मिल जाएगा, क्योंकि भैया ये सबका फेवरेट है, जिसमें कंटेंट को ढूंढने की दिक्कत ही नहीं है। कंटेंट खुद कहेगा फोन लगा के कि भैया कहाँ है तू, मैं तेरा कब से इंतजार कर रहा हूँ, तू फोन नहीं उठा रहा है। गली गली मोहल्ले मोहल्ले एक ही शोर रहता है, अबे बॉल पकड़ बॉल, किधर से लेके आया इसको। क्रिकेट मैचेस की कोई कमी नहीं है इंडिया में। अगर आप हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते हैं तो आपको पता होगा कि हमने इसके ऊपर एक आइडिया दिया था जहां पर आप लोकल मैचेस को लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं youtube के ऊपर, और ना केवल लाइव स्ट्रीमिंग से आपको फैन फंडिंग मिल सकती है, बल्कि आप उस टीम से भी लाइव स्ट्रीमिंग के लिए अमाउंट ले सकते हैं। खैर वो एक बिजनेस आइडिया के अंदर था, हम यूट्यूब चैनल्स की बात कर रहे हैं। मैचेस में कितने ड्रामे होते हैं,
And this time, make sure you also whistle, all right? Let's go. One, two, three.
हर गली क्रिकेट में कुछ ऐसे मोमेंट्स होते हैं जो कैमरे में कैद होने चाहिए थे लेकिन हो नहीं पाए। ये रन आउट था साफ। इस तरीके के चैनल्स को हम कहते हैं मैच स्किट्स मोमेंट। गली क्रिकेट की लड़ाई, किसने शॉट मारा, लास्ट ओवर का ड्रामा, किस फील्डर के इंडिया गेट से बॉल निकल गई। इस तरीके के कंटेंट जेनजी के लिए बड़े पॉपुलर हैं, और अगर आरसीबी और एमआई या सीएसके के फैन हो तो और ज्यादा है। और क्या पता सिलेक्टर्स भी आपके वीडियोस देख रहे हो। इस कंटेंट को आप शॉर्ट्स में कन्वर्ट करके लॉन्ग फॉर्म में डाल सकते हैं। Example के तौर पे अभी देखते हैं, जिससे हमारी ऑडियंस भी डाइवर्सिफाइड होती है, भरपूर एंटरटेनमेंट मिलता है, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मेमोरीज। ये सीधा स्ट्राइक करता है आपकी मेमोरीज को। और मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है पेपर बोट ने किस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल किया था, वो आप अपने YouTube चैनल के थ्रू इस टॉपिक के साथ कर सकते हैं। आपका क्या फीडबैक रहा कमेंट करके जरूर बताइएगा। बढ़ते हैं अपने TOP 1 की तरफ, और ये शायद बहुत लोगों ने सोची होगी करने की, और बहुत लोग करते भी हैं इसको। नाम है इसका जॉब बीटीएस। शायद काफी नई टर्म लग रही होगी ये, लेकिन इसको थोड़ा और लॉन्ग फॉर्म में करके बताता हूँ। जॉब्स बिहाइंड द सीन्स। ये वन ऑफ द ट्रेंडिएस्ट तो नहीं है, लेकिन एवरग्रीन टॉपिक्स के अंदर आता है, क्योंकि हर किसी को सिर्फ दो ही जॉनर पता है, बिजनेस या जॉब। प्रोफेशन के बारे में तो कोई सोचता ही नहीं। खैर, अगर कोई बिजनेस नहीं करना चाहता तो वो जॉब की तरफ जाता है, और जॉब के लिए उसको बिहाइंड द सीन्स की जरूरत पड़ती है। कैसे करना है काम, क्या करना है काम, पहले दिन नौकरी में जाऊंगा तो कैसा माहौल रहेगा, क्या करने को दिया जाएगा, कैसे पूरा वर्क एनवायरनमेंट काम करेगा, कल्चर कैसा है, सब कुछ एक जॉब एस्पिरेंट के बिहाइंड द सीन्स लोग आजकल बहुत पसंद करते हैं। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सॉफ्टवेयर डेवलपर के दिन में क्या होता है या कंपनीज के अंदर बिहाइंड द सीन्स बता के आप उनका कल्चर डिफाइन करें, नहीं। इवन स्मॉल जॉब्स जैसे एक रिक्शा वाला, उसके बिहाइंड द सीन्स,
रेंट पे चाहिए वो निकाल लेगा रेंट पे कभी?
आज आज पता है दोपहर से चला रहा हूँ मैं। <laughs> हाँ।
भाई रेंट पे निकाल लेगा किसी दिन? भाई मस्त है भाई, वीडियो बनाते हैं इसमें।
वही व्लॉग ही तो बनाया मैंने, अ डे एज अ रिक्शा वाला।
अबे अबे भाई ओ भाई भाई ये तो वायरल हो गया, मेरे को भी बनाना है।
जिससे एक्सपीरियंस मिलता है लोगों को, सही जानकारी मिलेगी, एंटरटेनमेंट तो होगा ही, एक वैल्यू जनरेशन ये आइडिया देता है। वैसे इस टॉपिक के ऊपर मैंने और ज्यादा डिस्कशन किया था अपने इस वाले वीडियो में, जहां पर हमने बिजनेस के बिहाइंड द सीन्स जानने की कोशिश करी थी। इवन जो मेले लगते हैं ना, उसके भी बिहाइंड द सीन्स बहुत ज्यादा वैल्यू करते हैं, क्योंकि लोगों को पता नहीं है लेकिन जानना जरूर है, और जानने के लिए कोई सोर्स नहीं है, इसलिए न्यूज एजेंसीज ये काम करती है। लेकिन न्यूज एजेंसीज एक सोशल मीडिया कंटेंट में बहुत बड़ा फर्क आ जाता है। खैर, आपका क्या ख्याल है इसके बारे में जरूर कमेंट करके बताना, और लेफ्ट वाली वीडियो को देखना मत भूलना, क्योंकि वहाँ faceless youtube चैनल्स के बारे में मैंने बात करी है और उसमें से पहला वाला लोगों ने बहुत पसंद किया। और राइट वाली वीडियो में एआई की मदद से सोशल मीडिया बिजनेस बना सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।